The most deserving contestant ने विनर का खिताब ले लिया है। Bigg Boss 15 के विनर है tejaswini prakash। देखो मेरे हंसने के ऊपर में मत जाओ, I am damn serious कि उन्होंने जो है ऐसे ही हंसी मजाक में पूरा सीजन नहीं निकाल दिया, मतलब कभी थोड़ा इधर कभी उधर ऐसा करके नहीं निकाला है। और कोई ये भी इल्जाम नहीं लगाएगा कि बहुत ही ज्यादा बेस्ट कपल वाला फीलिंग देके जा रही थी जिसकी वजह से जीत गई है। pratik sehajpal ने क्या किया है? कुछ किया है गेम के लिए? कभी ढंग से गेम खेला है? हमेशा तो लड़ता रहा है, हमेशा तो मुद्दे में घुसता रहा है, कुछ उखाड़ा भी है क्या उसने? और shamita shetty वो तो डोमिनेटिंग है यार, हर किसी पे अपना हुक्म चलाना चाहती है। हाँ वो बात अलग है कि रुबीना दिलैक जो है उससे पहले वाले सीजन में जीत गई। मैं ये भी नहीं कहना चाहता यार कि pratik sehajpal के साथ में salman khan ने अपना गुस्सा निकाला है, और मैं ये भी नहीं कहना चाहता कि जिस तरह से फ्रेंडली होकर के दिखाया स्टेज पे salman khan ने pratik sehajpal के साथ में it's okay fine, चलो होता है, चलो आगे बैठ जाओ, इस चीज का रियलिटी से कितना ज्यादा लेना देना था। मैं ये भी नहीं कह रहा हूं कि इस बार फिर से जनता की जो है काटी गई है, बिल्कुल भी नहीं काटी गई, उनके सामने में सच रखा गया है, एकदम सफेद सच। उमर रियाज तो साला पूरा पागल ही है, मतलब show से क्या निकला, सीधा एटीट्यूड झाड़ा, वो भी बिग बॉस पे कि बुलाने पे भी अपन नहीं जाएगा। कहाँ का राजा है भाई तू, आया क्यों नहीं? हाँ तेरी दोस्त, तेरी हॉट एंड हॉट दोस्त इतना दमदार सा गाने पे डांस करके गई, वो देख करके भी तू नहीं आया। बिग बॉस का लॉलीपॉप यार तुझे क्यों नहीं भाया? उमर रियाज ने भी क्या ही उखाड़ा पूरे सीजन में, एंटरटेनमेंट दिया है क्या? घंटा। एक चीज और, कोई इस बात का भी इल्जाम नहीं लगाएगा कि salman khan ने ऑन स्टेज जो कहा है कि राखी को हम अगले सीजन के लिए भी बुक कर चुके हैं, वो सच है, वो सिर्फ एक मजाक है, ऐसा कभी नहीं होएगा। रश्मि देसाई भी दोबारा कभी नहीं आने वाली है और ना ही देवोलीना आएगी। बिग बॉस में हर कोई सिर्फ एक बार आता है और उनका काटने के लिए दोबारा नहीं बुलाया जाता है कि ट्रॉफी का लॉलीपॉप दे करके उनको घर के अंदर बुलाओ। एक मिनट, ये कौन बोल रहा है कि सब कोई ट्रॉफी के लालच में नहीं बल्कि हर हफ्ते कमाने के लालच में आते हैं? बिग बॉस जो है ना अपनी एक बात पे चलते हैं, जिसको घर से निकाल दिया मतलब निकाल दिया, दोबारा नो एंट्री। अब देखो यार, तुम्हारे मन में अगर ये चल रहा है ना कि वो झांता को क्यों वापस लेकर के आया, तो देखो झांता उसको देखना चाहती थी इसलिए झांता ने उनको अंदर भेजा है। झांता झांता झांट हो गया इसकी माँ का। वैसे जाते जाते आप लोगों को एक चीज बता दूं, बिग बॉस खत्म होने की सबसे बड़ी खुशी मेरे अंदर में क्या चल रही है वो आपको पता है? नहीं नहीं पता है क्या आपको? मुझे बिग बॉस के बाहर में एक रियल बिग बॉस वाला गेम देखने को मिलेगा, क्योंकि rakhi sawant बाहर आने के बाद में राकेश के साथ में कब तक रहती है वो देखने लायक है। अब ये कंट्रोवर्सी क्वीन बिग बॉस के कॉन्ट्रैक्ट के बाहर आने के बाद अब अपने पति की कहानी को लेकर के क्या करने वाली है, that will be very interesting for me. What's your take, please do comment. कोई भी जाकर के ये नहीं फैलाएगा कि कलर्स टट्टी चैनल है, कोई भी जाकर के ये नहीं बोलेगा बिग बॉस को बायकॉट करो, कोई भी भाई को ये नहीं कहेगा कि भाई बायस्ड है और बिग बॉस show के असली बिग बॉस खुद भाईजान है, क्योंकि भाईजान इस show को चलाने के लिए पैसे लेते तो इंस्ट्रक्शन वो नहीं देते, उनको दिया जाता है भाई, वो कभी किसी की तरफ बायस नहीं होते। So that's it from my side, what's your take, please do comment. आपको क्या लगता है कि असली विनर कौन होने चाहिए थे बिग बॉस पे, कौन टॉप थ्री पे होने चाहिए थे, और जो टॉप थ्री से पहले निकले उनको निकलना भी चाहिए था या नहीं? कमेंट सेक्शन पे जाकर के बताओ। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहो, मस्त रहो और जबरदस्त रहो।